Hello everyone, welcome to Vidya Trans electrical. हम लोग एसएससी online teyaari करा रहे हैं, ये सेकंड वीडियो है उसकी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें नोड वोल्टेज निकालना है इस क्वेश्चन में। ये चौथा क्वेश्चन है 2015 का, 2015 सेट का। तो हमें नोड वोल्टेज वीए की वैल्यू निकालनी है। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले कुछ मैं आपको बात बताना चाहता हूँ। मान लीजिए ऐसा कोई रेजिस्टेंस है, उसके दो टर्मिनल हैं ए और बी। यहाँ का पोटेंशियल दिए रखा है वी ए और यहाँ का वी बी, ओके। तो हमें करंट फाइंड आउट करनी है, करंट पूछी गई है। तो करंट की वैल्यू जो होगी वो होगी इन दोनों के का पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि V A minus V B upon resistance, okay, है ना। करंट की वैल्यू ये होगी। ये चीज़ अगर हम यहाँ अप्लाई करें तो इस पॉइंट का जो पोटेंशियल है वो है 12 और इस पॉइंट का वी ए और इस पॉइंट का 6 वोल्ट, है ना। तो इस क्वेश्चन को करना स्टार्ट करते हैं। पहले सबसे पहले इसमें हम के सी एल अप्लाई करेंगे, किरचॉफ करंट लॉ, जो कहता है कि किसी नोड पर मिलने वाली सभी करंट का एल्जेब्रिक सम जो होता है वो ज़ीरो होता है। तो देखिए, जैसे इस सोर्स से जो करंट हम मान रहे हैं वो आई मान रहे हैं, ड्रॉन करंट जो है वो आई है, और जो करंट दो पार्ट में डिवाइड हो गई, I one और आई टू, ठीक है। तो के सी एल ने, जो किरचॉफ ने कहा, वो कहा कि एक इस नोड पर मिलने वाली सभी करंट का जो एल्जेब्रिक सम है वो ज़ीरो होता है। करंट अगर नेगेटिव हो जाए, यानी कि अगर ये वी ए वी बी से ज़्यादा है तो तो करंट पॉजिटिव है, लेकिन करंट जब नेगेटिव हो जाए तो करंट नेगेटिव होने का मतलब ये है कि उसकी डायरेक्शन जो हमने मानी है वो नहीं है, उससे विपरीत है, ठीक है। तो किरचॉफ ने कहा इस पर मिलने वाली, लेकिन ये तो इससे दूर जा रही है। अगर मैं इसकी डायरेक्शन बदल दूं, इसको ऐसे प्रेजेंट करूं, ओके, तो ये I one नहीं रहेगी, माइनस I one हो जाएगी, ओके। और ये इसकी डायरेक्शन में बदल दूं तो ये आई टू नहीं रहेगी, ये माइनस आई टू हो जाएगी अगर मैं इसको इस डायरेक्शन में करूं। अब आगे किरचॉफ की बात, अब सभी करंट इस नोड में मिल रही हैं, तो पहली करंट कौन सी है, आई, इस नोड की तरफ ही जा रही है। दूसरी करंट है जो इस नोड की तरफ जा रही है वो है माइनस I one. तीसरी जो करंट है वो आई टू है, माइनस आई टू है, जो इस नोड की तरफ जा रही है। कंफ्यूज मत होना प्लीज़, है ना। I equal to I one plus I two हो गया। या सिंपल भाषाओं में कहें, ये करंट I है वो दो पार्ट में डिवाइड हो रही है, और तो ये आई जो होगी वो इन जो दो पार्ट में, जिन दो पार्टों में डिवाइड हो रही है उनको अगर मैं ऐड कर लूँ तो इस आई के बराबर होगी। अब आप ये बात याद रखो, ये मैंने कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी के लिए कहा क्योंकि कुछ लोग के सी एल को नहीं समझ पाते हैं।
इतना क्लियर हुआ? अब इसके बाद I equal to I one plus I two हो गई। अब आई से इस वाले मेथड से मैं आई निकाल लूँगा। आई क्या है, इन दोनों के बीच की करंट, तो ऐसे ही ये अप्लाई करो, I equal to twelve minus इस पॉइंट का potential V A upon resistance कितना है वन, है ना, अपॉन वन से कोई फ़ायदा ही नहीं है, चलो कर देते हैं। I one जो है वो क्या है, इन दोनों पॉइंट का, अब ये ग्राउंड से जुड़ा हुआ है तो इसका पोटेंशियल जो है वो जीरो है, तो V A minus zero upon one. I two क्या है, इन दोनों पॉइंट का पोटेंशियल जो क्या है V A minus six upon one. Clear हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा हमारा V A V A two V A two V A minus six, तो three V A upon eighteen, तो वी ए मेरा जो आया वो आ गया सिक्स वोल्ट। ओके, 2015 का क्वेश्चन है ये, हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि अगर कोई इंडक्टिव सर्किट है, कोई प्योर इंडक्टिव सर्किट है, ठीक है, और उसकी सप्लाई फ्रिक्वेंसी को मैं आधा कर दूं, ठीक है, तो उसकी करंट की वैल्यू पे क्या प्रभाव पड़ेगा। वो आधी हो जाएगी, नई करंट की जो वैल्यू आएगी वो आधी हो जाएगी, डबल हो जाएगी, फलाना हो जाएगी, ढिकाना हो जाएगी, वो पूछ रहा है, ठीक है। ऑप्शन में चार पांच ऑप्शन दिए हुए हैं। चलिए हम देखते हैं क्या हो जाएगी, बस हम अपने आंसर पे फोकस करते हैं। चलिए, जो इसके लिए हमें एक बात देखनी है, I equal to होता है V upon x L, जिस जो है inductive reactance, inductive reactance, okay. Inductive reactance जो होती है, एक्स एल की वैल्यू जो होती है वो होती है two pi F dot L, okay, है ना। अब फर्स्ट केस में ये हुई I equal to V upon two pi F upon L, okay, ये तो है करंट की वैल्यू फर्स्ट केस में। सेकंड केस में वो क्या कर दे रहा है, फ्रिक्वेंसी को आधा कर दे रहा है, तो नई करंट की कुछ वैल्यू आएगी V upon two pi F by two L, ठीक है। तो नई करंट की जो वैल्यू आएगी I one, वो इसको टू को ऊपर ले जाएंगे, Two into V upon two pi F L, है ना। ये वैल्यू क्या है? ये वैल्यू पुरानी करंट की वैल्यू के बराबर है, है ना। तो I one equal to हो गया टू इंटू आई, यानी कि सप्लाई फ्रिक्वेंसी को आधा करने पर, एफ को एफ बाई टू के बराबर करने पर जो मेरी नई करंट आ रही है वो दुगनी हो जा रही है। सिंपल सा इसका आंसर होगा the current will be double, है ना। क्लियर? चलिए एक क्वेश्चन जैसा मैंने फर्स्ट में आपको दिखाया था वैसा क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं आपके असाइनमेंट के तौर पर, और उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिखना होगा। Ten volt, two kilo ohm, two kilo ohm, one kilo ohm, और ये बैटरी है वो टू वोल्ट की है, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं कि इस नोड पे वोल्टेज क्या होगा। ये भी क्वेश्चन उसी पेपर में आया है दो हज़ार पंद्रह में, सेम क्वेश्चन आया ना। अब इसको आप अपने हिसाब से बताइए, इसके ऑप्शन हैं वन वोल्ट, फोर वोल्ट, दो वोल्ट और डी है छः वोल्ट। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है, मैंने जो क्वेश्चन बताया था उसमें बैटरी ऐसे लगी हुई थी और इसमें रिवर्स डायरेक्शन में लगी हुई है। तो ये आपको देखना है कि इसका आंसर क्या होगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर आपको लिखना है। Thank you.